कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala क्लासेस को और करें अपने CGPSC एंड व्यापम का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार को फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC pathshala में। CGPSC pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं मार्च 2023 के करंट अफेयर्स पर। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों के लिए दो इन्फॉर्मेशन है। पहला इन्फॉर्मेशन, CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 और छत्तीसगढ़ एवं केंद्रीय बजट 2023-24 का बुक मार्केट में अवेलेबल हो चुका है। इस बुक को आप इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। जहां पे आपको स्क्रीन पे शहरों के नाम, बुक डिपो के नाम, उनके कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के आप CGPSC e-pathshala के इकोनॉमिक सर्वे के बुक को ले सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे CG Books Kart mobile app को भी डाउनलोड करके इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से भी मंगवा सकते हैं। CG Books Kart mobile app में आपको CGPSC e-pathshala के साथ साथ छत्तीसगढ़ के अन्य कोचिंग इंस्टीट्यूट, अन्य पब्लिकेशन के बुक भी इसमें आपको मिल जाएंगे, जिसे आप ऑनलाइन ऑर्डर कर फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से मंगवा सकते हैं। दूसरा इंफॉर्मेशन है ऑनलाइन क्लास से रिलेटेड। CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ऑनलाइन बैच शुरू होने वाला है आपके 1 मई 2023 से, जिसका रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है। जो भी स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं वो CGPSC e-pathshala mobile app को डाउनलोड करके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ऑनलाइन बैच शुरू होगा आपके 1 मई 2023 से। चलिए टॉपिक पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। मार्च महीने के करंट अफेयर बताने के लिए कोई ज्यादा कंटेंट नहीं थे, बहुत लिमिटेड कंटेंट है जिसे हम फटाफट कवर करेंगे। देखिए, सबसे पहले नंबर पर है आपके पांडुवंशीय कालीन बुद्ध की प्रतिमा। अभी हाल फिलहाल में रायपुर जिले में पांडुवंश काल के बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है। देखिए, ये जो बुद्ध की प्रतिमा है ये रायपुर जिले के रायपुर बिलासपुर रोड पर पड़ने वाले सोंडरा ग्राम में यह प्रतिमा प्राप्त हुई है। यह प्रतिमा पांडुवंश काल की है। हमारे छत्तीसगढ़ में एक राजवंश था पांडुवंश, ठीक है, जिसे सोमवंश के नाम से भी जानते हैं। पांडुवंश काल का यहां पर बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है। ये जो प्रतिमा प्राप्त हुई है, जिसका कालक्रम का अनुमान लगाया जा रहा है कि इस प्रतिमा का कालक्रम, यानी कि इसे बनाए जाने का जो कालक्रम है, ये छठवीं से नौवीं शताब्दी के आसपास का रहा होगा। देखिए, ये जो प्रतिमा है ये बलुआ पत्थर से निर्मित है, जिसकी चौड़ाई 74, ऊंचाई 87 और मोटाई जो है ये 40 सेंटीमीटर के आसपास की है। यहां पर जो प्रतिमा प्राप्त हुई है इसे ध्यानी बुद्धि, ध्यानी बुद्ध की संज्ञा दी गई है। ठीक है, ये जो प्रतिमा प्राप्त हुई है इसे ध्यानी बुद्ध की संज्ञा दी गई है। क्यों? क्योंकि यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर जो बुद्ध भगवान की प्रतिमा है उनका आंख बंद है, माथे के ऊपर तिलक लगा हुआ है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जो, जो बुद्ध की जो प्रतिमा प्राप्त हुई है ये ध्यान मुद्रा में है, इसीलिए इस आपके प्रतिमा को ध्यानी बुद्ध की संज्ञा दी गई है। प्रस्तर यानी कि पत्थर की प्रतिमा है जिसके माथे पर उड़ना यानी कि तिलक का चिन्ह का अंकन है। ठीक है, तिलक का चिन्ह बना हुआ है।
यहां पर जो अन्य अवशेष प्राप्त हुए हैं, यानी कि इस बुद्ध की प्रतिमा के साथ साथ जो अन्य आपके अवशेष प्राप्त हुए हैं, उसमें भूमि स्पर्श मुद्रा में बुद्ध यानी कि वो प्रतिमा, उसके अलावा उपासक, अज्ञात स्थानक प्रतिमा, योगिक ध्यानी मुद्रा में बुद्ध, ललितासन मुद्रा में तारा, स्थानक बोधिसत्व के साथ ही चार शिवलिंग, चार खंडित पायदार सिलबट्टे, एक प्रणाल युक्त प्रतिमा पीठ व कुछ खंडित प्रतिमाएं व स्थापत्य खंड भी प्राप्त हुए हैं। इतने सारे अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिसमें से मुख्य प्रतिमा है ध्यानी बुद्ध की प्रतिमा। ठीक है, प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रदेश के किस स्थान से ध्यानी बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है, तो कहां से प्राप्त हुई है? रायपुर के सोंड्रा गांव से। ठीक है, देखिए बुद्ध की ये जो आपकी अवाक्ष प्रतिमा है, यानी कि जो प्रतिमा प्राप्त हुई है, ये अपूर्ण है। अपूर्ण क्यों है? देखिए इस प्रतिमा पर जो है छेनी के चिन्ह साफ दिखाई दे रहे हैं। त्रिस्तरीय निर्माण तकनीक से बनी बुद्ध की यह प्रतिमा का ऊपरी भाग है। देखिए जो प्रतिमा है ये त्रिस्तरीय संरचना पर है और ये अपूर्ण है। अपूर्ण क्यों कहा जा रहा है? अगर आप देखेंगे तो इस आपके प्रतिमा में देखिए ये जो बुद्ध की प्रतिमा है ये अभी फिनिश्ड नहीं है, अनफिनिश्ड है। इसमें आपको छेनी हथौड़ी के यानी कि चोट के निशान इसमें देखने के लिए मिलेंगे। त्रिस्तरीय संरचना पर आधारित है, यानी कि पहले जो प्रतिमा बनती थी वो तीन हिस्सों में बनती थी, जिसमें जिसमें सिर सिर अलग बनता था, उसका धड़ अलग बनता था और कमर के नीचे के हिस्से अलग बनते थे। यानी कि जो पूर्ण प्रतिमा है ये प्रतिमा तीन हिस्से में बनाई जा रही थी, ये अपूर्ण, ये अधूरी प्रतिमा है। ठीक है, देखिए अगर आप देखेंगे तो ये सिर वाला हिस्सा अलग बनता था, धड़ का हिस्सा अलग और कमर के नीचे का हिस्सा अलग बनाया जाता था। ठीक है, तो यहां पर बोला जा रहा है इस तकनीक का प्रयोग बलुआ पत्थर के विशाल प्रतिमाओं के निर्माण हेतु किया जाता था, जिसमें किसी प्रतिमा का किसी प्रतिमा को तीन प्रस्तर यानी कि तीन पत्थर खंडों में योजना के अनुरूप स्तरों से निर्मित कर लंबवत स्थापित किया जाता था। यानी कि सिर के हिस्से को अलग बनाया गया, धड़ के हिस्से को अलग बनाया गया, कमर के नीचे के हिस्से को अलग बनाया गया और तीनों को एक के ऊपर एक स्थापित करके उसे जोड़ा जाता था। ठीक है, इस तकनीक से बनी बुद्ध की प्रतिमा का उदाहरण छत्तीसगढ़ के सिरपुर में, राजिम में और बिहार के बोधगया में देखा गया है। केवल तीन स्थान पर ऐसी प्रतिमाएं मिली है, छत्तीसगढ़ के राजिम और सिरपुर में और बिहार के बोधगया में ही ऐसी प्रतिमा देखने के लिए मिली है। ठीक है, तो यह है बुद्ध की प्रतिमा जिसे ध्यानी बुद्ध की संज्ञा दी गई है, जिसमें बुद्ध की आंखें बंद है और माथे के ऊपर उड़ा चिन्ह यानी कि तिलक का निशान है। ठीक है, ध्यानी बुद्ध की प्रतिमा किस जिले से प्राप्त हुई है? तो यह प्राप्त हुई है रायपुर से। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपकी सरकारी जमीन पर खेती के लिए खुदाई के दौरान मिली कलचुरी काल की प्राचीन प्रतिमा है। देखिए एक सरकारी जमीन थी जिस पर खुदाई किया जा रहा था, खेती के लिए खुदाई किया जा रहा था, वहां पर खुदाई के दौरान कलचुरी काल की बहुत सी प्राचीन प्रतिमाएं प्राप्त हुई।
बिलासपुर जिले के रतनपुर के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायत पोड़ी में खुदाई के दौरान, सरकारी जमीन पर खेती के लिए खुदाई के दौरान कलचुरी कालीन प्राचीन प्रतिमाएं प्राप्त हुई है। ये जो प्रतिमाएं हैं इसका टाइम पीरियड तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी के आसपास कलचुरी काल का माना जा रहा है। यहां पर जो अधिकतर जो प्रतिमाएं प्राप्त हुई है वो शैव धर्म से संबंधित है, ठीक है। शैव प्रतिमाएं, शैव, शैव धर्म से संबंधित अधिकांश प्रतिमाएं यहां पर प्राप्त हुई है। ये प्रतिमाएं क्वार्ट्जाइट पत्थर और शेष प्रतिमाएं बलुआ पत्थर से बनी है। इसमें जो प्रतिमाएं प्राप्त हुई है ये आपके क्वार्ट्जाइट और बलुआ पत्थर से निर्मित प्रतिमाएं हैं। इन प्रतिमाओं में जमीन से आमलक, नंदी, उपासक, राजपुरुष, स्थापत्य खंड, योनिपीठ, परनाला मूर्तियां आदि प्राप्त हुई है। आमलक क्या होता है, अगर आप देखेंगे तो जो मंदिर का जो ऊपर का जो शीर्ष वाला हिस्सा है, जैसे ये मंदिर है, मंदिर के ऊपर उसका शिखर होता है, शिखर के ऊपर कलश स्थापना से पहले कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, उसके बाद जो है इसमें कलश की स्थापना की जाती है, तो ये वाला हिस्सा कहलाता है आपका आमलक, आमलक, ठीक है। ये प्राप्त हुआ है कहां से, आपके बिलासपुर जिले के रतनपुर के पोड़ी ग्राम पंचायत से। देखिए ये सब प्रतिमाएं प्राप्त हुई है। यहां पर जो है आपके नंदी, नंदी ये आपको आधा अधूरा दिख रहा होगा, यहां पर नंदी भी प्राप्त हुआ है, ठीक है। राजपुरुष की प्रतिमा, ये जो है आपके राजपुरुष की प्रतिमा प्राप्त हुई है, स्थापत्य खंड, योनिपीठ यहां पे प्राप्त हुआ है। तो ये सारे के सारे जो है प्राचीन प्रतिमाएं प्राप्त हुई है। प्रश्न डायरेक्ट पूछा जाएगा। देखिए अब तक जो प्रश्न पूछा गया है, जैसे एक साल का प्रश्न पूछा था कि खंबे की खुदाई के दौरान मुगल कालीन सिक्के कहां से प्राप्त हुए, वैसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि सरकारी जमीन में खेती के लिए खुदाई के दौरान कलचुरी कालीन प्रतिमाएं किस स्थान से प्राप्त हुई, तो बिलासपुर जिले के रतनपुर के पोड़ी ग्राम पंचायत से यह प्राप्त हुई है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना। मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना जिसकी घोषणा पिछले साल ही कर दी गई थी, पिछले साल ही नवंबर दिसंबर एंड में जो है इस मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की घोषणा कर दी गई थी। बजट में भी इस मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना का प्रावधान किया गया, उसे राशि आवंटित की गई। अब देखिए इसका शुभारंभ, इसका जो है शुभारंभ कर दिया गया है। मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना जिसका शुभारंभ किया गया विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर 21 मार्च 2023 को। 21 मार्च को प्रतिवर्ष विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर 21 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की शुरुआत की गई, इसका शुभारंभ किया गया। देखिए प्रश्न डायरेक्ट पूछा जाएगा, पहला प्रश्न और डेट से ही आएगा कि मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की शुरुआत कब हुई। इसकी शुरुआत हुई आपके 21 मार्च 2023 को। दूसरा प्रश्न पूछेगा कि मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की शुरुआत किस दिन से हुई। उसमें देखिए हरेली पर्व के दिन से, पोला पर्व के दिन से, आपके विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर, ऐसे जो है अलग अलग तिथि मेंशन करेगा, या या आपके महात्मा गांधी जी के जन्म जयंती के अवसर पर। तो इसमें जो है आपको अलग से दिन स्पेसिफाई करके पूछेगा। तो विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर 21 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की शुरुआत की गई। अब देखिए मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना क्या है। इस मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के अंतर्गत 12 वाणिज्यिक प्रजातियों के पौधों का रोपण किया जाएगा। वाणिज्यिक यानी कि कमर्शियल, ऐसे वृक्ष जिसका जो है आपका जो कमर्शियल पर्पस से होते हैं, यानी कि इमारती लकड़ी, ठीक है, जिसका उपयोग फर्नीचर बनाने के लिए होता है, जैसे कि आपके चंदन की लकड़ी हो गए, साल सागौन साजा बीजा ये लकड़ी हो गए। इसके अलावा ऐसे वृक्ष जिस पर आपके आ, रेशम के कीड़े पाले जा सकते हैं। तो जो कमर्शियल पर्पस के जो पेड़ पौधे जो है उसका रोपण किया जाएगा मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के अंतर्गत। जैसे कि क्लोनल नीलगिरी, नीलगिरी का जो वृक्ष है उसके तने का भी डिमांड काफी होता है। टिश्यू कल्चर के बांस, टिश्यू कल्चर के सागौन के वृक्ष, सागौन के वृक्ष और बांस के वृक्ष, ये दोनों कमर्शियल पर्पज से होते हैं। सागौन के वृक्ष से जो है फर्नीचर बनाए जाते हैं। आपके मिलिया डुबिया व अन्य आर्थिक लाभकारी, यानी कि ऐसे वृक्ष जिससे इनकम जनरेट हो सके, ठीक है, जिसका जो है बाद में जब ये वृक्ष आपके पूरे परिपक्व हो जाएंगे तो उसे काट करके आय के साधन बनाया जा सके। इससे क्या होगा, किसानों के आय में वृद्धि होगा, ठीक है। इसके अंतर्गत पात्र कौन होंगे? सभी वर्ग के इच्छुक भूमि स्वामी, यानी कि हर कोई व्यक्ति जिसके पास स्वयं का भूमि है वो इसके लिए पात्र होगा। इसके अलावा संस्थाएं, कैसे संस्थाएं? शासकीय, अर्धशासकीय एवं शासन के स्वायत्त संस्थाएं, निजी शिक्षण संस्थाएं, निजी ट्रस्ट, गैर शासकीय संस्थाएं, पंचायतें तथा भूमि अनुबंध धारक इसके अंतर्गत पात्र होंगे। लगभग सभी के सभी जो जिनके पास स्वयं की भूमि है, शासकीय भूमि भी है, यानी कि संस्थाएं जिनके पास खाली पड़ी हुई जमीन है, सभी के सभी इसके अंतर्गत पात्र होंगे। इसमें सरकार अनुदान क्या देगी? पात्र हितग्राहियों को पांच एकड़ तक की भूमि पर अधिकतम पांच हजार पौधों के रोपण के लिए, ठीक है, पौधों के रोपण हेतु सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत अनुदान और पांच एकड़ से अधिक की भूमि पर रोपण हेतु पचास प्रतिशत वित्तीय अनुदान दिया जाएगा। यानी कि पांच एकड़ तक की भूमि पर अगर पांच हजार पौधे अधिकतम कोई रोपण कर रहा है तो उसे शत प्रतिशत अनुदान रहेगा, पूरा पैसा सरकार वहन करेगी। और पांच एकड़ से अधिक भूमि पर अगर कोई रोपण करता है तो उसे पचास प्रतिशत तक का वित्तीय अनुदान दिया जाएगा। सरकार का लक्ष्य क्या है कि इस योजना में कृषकों के निजी भूमि पर प्रतिवर्ष छत्तीस हजार एकड़ के मान से पांच वर्षों में एक लाख अस्सी हजार एकड़ वाणिज्यिक कृषि प्रजातियों, क्लोनल नीलगिरी, ये जो ऊपर में हमने पढ़ा है, ठीक है, का रोपण किया जाएगा। यानी कि ये लक्ष्य को थोड़ा याद रखना, सरकार जो है कृषकों के निजी भूमि पर छत्तीस हजार एकड़ के मान से पांच वर्षों में एक लाख अस्सी हजार एकड़ वाणिज्यिक वृक्ष वाणिज्यिक वृक्ष की प्रजातियों का रोपण करना चाह रही है।
इसमें एक ये वित्तीय अनुदान कितना दिया जा रहा है, पांच एकड़ से कम भूमि पर पांच हजार से अधिक पौधों, अधिकतम पांच हजार पौधों के रोपण के लिए शत प्रतिशत अनुदान है। पांच एकड़ से अधिक भूमि पर सरकार जो है पचास प्रतिशत अनुदान देगी, ये याद रखना है। किस तिथि को लागू हुआ, इक्कीस मार्च दो हज़ार तेईस को लागू हुआ, विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर लागू हुआ। ये इंपॉर्टेंट है, इसको पहले याद रखना है। ठीक, नेक्स्ट देखिए इक्कीस मार्च को विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना का शुभारंभ किया गया। देश में पहली बार बड़े पैमाने पर सभी वर्ग के किसानों की पड़त भूमि यानी कि खाली पड़ी हुई भूमि पर वाणिज्यिक वृक्षारोपण का यह योजना है। इसमें जो है इसका विस्तार ध्यान दीजिएगा, इसका विस्तार सभी तैंतीस जिलों में, प्रदेश के पूरे तैंतीस जिलों में तेईस हजार छह सौ किसानों द्वारा छत्तीस हजार दो सौ तीस एकड़ की भूमि पर वाणिज्यिक वृक्षारोपण प्रारंभ किया जाएगा। जैसे कि हमने देखा लक्ष्य क्या था सरकार प्रति वर्ष छत्तीस हजार एकड़ की दर से। देश में पहली बार चिन्हांकित प्रजाति, जैसे कि हमने देखा बारह प्रजातियों का चिन्हांकन किया गया है शुरुआत में, ठीक है, पहली बार चिन्हांकित प्रजातियों के वृक्षों की निर्धारित न्यूनतम क्रय मूल्य पर खरीदी की गारंटी है। यानी कि सरकार रोपण तो करेगी और जब ये परिपक्व हो जाएगी तो उसके समर्थन मूल्य पर उसके खरीदी की भी गारंटी प्रदेश सरकार दे रही है। पांच वर्षों में लगभग एक लाख अस्सी हजार एकड़ में रोपण का लक्ष्य रखा गया है। काष्ठ आधारित उद्योगों को बढ़ावा मिलेगा। काष्ठ आधारित उद्योग यानी कि लकड़ी आधारित उद्योग जैसे कि फर्नीचर, ठीक, किसानों को प्रति वर्ष प्रति एकड़ पचास हजार तक की आय जो है इसमें अनुमानित है। कार्बन क्रेडिट के माध्यम से अतिरिक्त आय की संभावना है। अब ये कार्बन क्रेडिट क्या है, देखिए मेंस आंसर राइटिंग में ये सब काम आएगा आपका। कार्बन क्रेडिट के माध्यम से अतिरिक्त आय की संभावना है, जैसे कि मान लीजिए आपका दिल्ली, हर एक राज्य का, हर एक राज्य हो या केंद्र शासित प्रदेश, उसका एक मैक्सिमम कार्बन का एक लिमिट होता है, उससे ज्यादा वो प्रदूषण नहीं कर सकते या उससे ज्यादा कोई भी ये आ, किसी प्लांट को अनुमति नहीं दे सकते कि वो इससे ज्यादा कार्बन का उत्सर्जन करे। हर एक राज्य का अपना एक कार्बन का लिमिट होता है, उससे ज्यादा वो कार्बन प्रोड्यूस नहीं कर सकते। अगर प्रदेश सरकार वृक्षारोपण करेगी तो क्या होगा, यहां पर जो आपका कार्बन जो है, कार्बन की मात्रा कम होगी, क्योंकि जो वृक्ष जो है वो CO2 ग्रहण करते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ठीक है। तो इससे जो है आपके वातावरण में, पर्यावरण में कार्बन का जो आपका मात्रा है यानी कि CO2 की जो मात्रा है वो मेंटेन होगी। जितने ज्यादा वृक्ष होंगे उतने ज्यादा कार्बन का अवशोषण करेंगे, उतना हमारा कार्बन क्रेडिट बढ़ेगा। तो जो अगर हमारे पास मान लीजिए सरकार ने हमारे लिए एक कार्बन क्रेडिट निर्धारित किया है और हमने वृक्षारोपण करके अपने कार्बन का मान कम कर लिया, तो जो बचा हुआ जो एक्स्ट्रा जो आपका कार्बन क्रेडिट है उसे हम दूसरे राज्यों को बेच सकते हैं, दूसरे राज्यों को बेच सकते हैं अपने कार्बन क्रेडिट को, जिससे हमें अतिरिक्त आय होगी। तो यह है कार्बन क्रेडिट के माध्यम से अतिरिक्त आय की संभावना, ठीक। नेक्स्ट है नगरी दुबरा चावल, छत्तीसगढ़ का बासमती चावल को मिला जीआई टैग, ठीक है। हमारे प्रदेश का जो नगरी दुबरा चावल है, जिसे छत्तीसगढ़ का बासमती भी कहा जाता है, इसे हाल फिलहाल में मार्च के महीने में जीआई टैग मिला, यानी कि जियोग्राफिकल इंडेक्स। जीआई टैग क्या होता है, यानी कि जिस किसी भी आपके उत्पाद को जीआई टैग दिया जाता है, उसका, उससे उससे क्या होता है, उसका अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिल जाता है तथा उसके उत्पादन करने का अधिकार भी उन्हीं संस्था या उसी व्यक्ति विशेष को होता है या उसी राज्य, उसी क्षेत्र विशेष को होता है। हमारे प्रदेश के धमतरी जिले के नगरी विकास खंड के अंतर्गत इस चावल का उत्पादन किया जाता है और अभी हाल फिलहाल में केंद्र सरकार के द्वारा इसी नगरी दुबराज चावल को जीआई टैग प्रदान किया गया। वैसे तो ये 2020 के एंड से ही नगरी दुबराज चावल को जीआई टैग दिए जाने की चर्चा चल रही थी। फाइनली अभी 2023 में, मार्च 2023 में इसे जीआई टैग प्राप्त हुआ। देखिए, हमारे प्रदेश में अब तक कुल सात उत्पादों को, प्रदेश के कुल सात उत्पादों को, यानी कि नगरी दुबराज चावल को लेकर, नगरी दुबराज चावल सहित कुल सात उत्पादों को जीआई टैग मिल चुका है। और ये जो नगरी दुबराज चावल है, ये हमारे प्रदेश का दूसरा कृषि उत्पाद है जिसे जीआई टैग मिला है। प्रदेश में टोटल सात उत्पादों को जीआई टैग मिल चुका है और अगर हम केवल कृषि उत्पाद की बात करें तो ये दूसरे नंबर का है। केवल दो कृषि उत्पादों को अभी तक जीआई टैग मिला है। एक है आपका जीरा फूल, जीरा फूल चावल, ठीक है, जीरा फूल, जिसे 2019 में जीआई टैग मिला था। 2019 में जीरा फूल को जीआई टैग मिला था। उसके बाद जो है अभी 2023 में नगरी दुबराज चावल को जीआई टैग मिला है। ठीक, ये जो जीआई टैग मिला है ये मां दुर्गा स्वयं सहायता समूह धमतरी को ये जीआई टैग प्रदान किया गया है। सेल्फ हेल्प ग्रुप मां दुर्गा स्वयं सहायता समूह धमतरी को यह जीआई टैग प्रदान किया गया है। देखिए, जो नगरी दुबराज चावल से निकलने वाला जो चावल है ये बहुत ही सुगंधित होता है, यानी कि नगरी दुबराज धान से निकलने वाला चावल बहुत सुगंधित होता है। यह पूर्ण रूप से देसी किस्म है और इसके दाने छोटे होते हैं। इस चावल को पकने के बाद खाने में बेहद नरम होता है। एक एकड़ में अधिकतम छह कुंटल की उपज मिलती है। धान की ऊंचाई कम और 125 दिन में पकने की अवधि होती है। ठीक है, ये तो बेसिक है। अगर इसे हम थोड़ा सा धार्मिक मान्यताओं से जोड़ करके देखें तो नगरी दुबराज चावल की उत्पत्ति स्थल सिहावा के श्रृंगी ऋषि आश्रम क्षेत्र को माना जाता है। ठीक है, सिहावा के श्रृंगी ऋषि क्षेत्र में इसका उत्पादन क्षेत्र माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार श्रृंगी ऋषि आश्रम का संबंध राजा दशरथ द्वारा संतान प्राप्ति के लिए आयोजित किए गए पुत्रेष्ठी यज्ञ और भगवान राम के जन्म से जुड़ा हुआ है। यानी कि यज्ञ के समय जो चावल अर्पित किया जाता है तो ऐसा कहा जा रहा है कि दशरथ जी के द्वारा यही चावल अर्पित किया गया था। यह धार्मिक मान्यताओं से जोड़ करके बात की जा रही है। ठीक है, आपके आ, कई शोध पत्रों में दुबराज चावल की उत्पत्ति स्थल नगरी के सिहावा को ही बताया गया है। तो ये इसको धार्मिक मान्यताओं से जोड़ करके इसमें बातें बताई गई है शोध के आधार पर। ठीक, देखिए जो बात किया जा रहा है हमारे प्रदेश में कुल सात उत्पाद जिसे आपके जीआई टैग मिला है उसकी सूची यहां पर है। जैसे कि मैंने आपको बताया था आपके दो कृषि उत्पाद, लास्ट के ये जो दो उत्पाद है ये दो कृषि उत्पाद है और कुल सात उत्पादों को अब तक जीआई टैग मिला है। जैसे कि पहले नंबर पर है बस्तर का ढोकरा शिल्प, जो कि हस्तशिल्प कैटेगरी में बस्तर बस्तर को जो है आपका जीआई टैग मिला है वर्ष 2008 में, ये ढोकरा शिल्प है। ठीक है, यहां पे आपको इमेज दिख रहा होगा ढोकरा शिल्प है, इसे हमने करंट अफेयर के मैगजीन में भी कवर किया हुआ है। दूसरा है आपका बस्तर वुडन क्राफ्ट, यानी कि लकड़ी से बनने वाले आपके शिल्प। वुडन मतलब लकड़ी, ढोकरा शिल्प जो कि धातु से बनता है, ठीक है, वुडन क्राफ्ट जो कि आपके लकड़ी से बनता है, ये भी हस्तशिल्प शिल्प का उदाहरण है। इसे इसका इस, ये जो जीआई टैग है ये भी बस्तर को प्रदान किया गया है वर्ष 2008 में, ये लकड़ी से बने हुए जैसे प्रतिमाएं, ये वुडन क्राफ्ट के उदाहरण है। तीसरे नंबर पर है बस्तर आयरन क्राफ्ट, यानी कि लोहे से बने हुए उत्पाद, ये भी हस्तशिल्प का उदाहरण है। इसका भी जीआई टैग बस्तर को ही प्रदान किया गया है, 2008 में प्रदान किया गया। ये आयरन से, लोहे से बने हुए उत्पाद है बस्तर के, ठीक। उसके बाद चौथे नंबर पर है चापा शिल्प साड़ी एंड फैब्रिकेशन, यानी कि चापा में जो सिल्क साड़ी बनती है, ठीक है, जो रेशम की साड़ियां बनती है और जो उसके फैब्रिकेशन है, जो कपड़े हैं, वो आपके हस्तशिल्प का उदाहरण है। जांजगीर चांपा को वर्ष 2010 में ये आपका मिला है जीआई टैग, ठीक है। तो ये जो जीआई टैग 2010 में जांजगीर चांपा को मिला है। उसके बाद आता है बस्तर ढोकरा शिल्प का लोगो, यहां तक कि देखिए ध्यान दीजिएगा, ये तो उत्पाद है, यहां पे जो आपका ढोकरा शिल्प का जो लोगो है, लोगो को भी जीआई टैग मिला है, यानी कि इस लोगो का कोई मिसयूज ना कर सके। तो बस्तर के ढोकरा शिल्प का जो लोगो है, स्पेसिफाइड लोगो को भी जीआई टैग मिला है, कब? 2014 में। उसके बाद जीरा फूल, जीरा फूल चावल जो कि एक कृषि उत्पाद है, सरगुजा को ध्यान दीजिएगा, जीरा फूल चावल सरगुजा जिले को आपका जीआई टैग मिला है वर्ष 2019 में, जबकि नगरी दुबराज चावल कृषि उत्पाद धमतरी को 2023 में आपका जीआई टैग मिला है। इतना याद रखना है, ठीक है। जीरा फूल चावल कृषि उत्पाद जीआई टैग किसे मिला है? सरगुजा को। नगरी दुबरा चावल किसे मिला है? आपकी धमतरी को। तो ये सारे लिस्ट को याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, मनरेगा मजदूरी दर अप्रैल 2023। अभी हाल फिलहाल में मनरेगा के अंतर्गत मजदूरी दर में वृद्धि की गई है, ज्यादा वृद्धि नहीं हुआ है। पिछले साल जो मनरेगा मजदूरी दर था वो था 204 रुपए प्रतिदिन, ठीक है, उसमें 17 रुपए की वृद्धि की गई है और अब ये बढ़ करके हो गया है 221 रुपए। इसको थोड़ा सा याद रखना, मनरेगा मजदूरी दर में कितने रुपए की वृद्धि की गई है, तो मनरेगा मजदूरी दर के अंतर्गत 17 रुपए की वृद्धि की गई है। पिछले वित्तीय वर्ष में यह था 204 रुपए प्रतिदिन, अब ये बढ़ करके हो गया 17 रुपए बढ़ करके हो गया 221 रुपए प्रतिदिन। अगर आप यहां पर ग्राफ देख रहे होंगे तो ये जो 221 रुपए है, देखिए ये आपका कलर चेंज करके आपको दिखाता हूं, ये 221 रुपए ये सबसे कम है, ठीक है। अन्य राज्य के कंपैरिजन में छत्तीसगढ़ और मन, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश का मनरेगा मजदूरी दर सबसे कम है। अगर मैक्सिमम की हम बात करें तो मैक्सिमम है तीन रुपए किसका है? हरियाणा राज्य का। और सबसे कम किसका है? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का 221 रुपए। बाकी अन्य राज्यों का भी यहाँ पे लिस्ट दिया गया है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए छत्तीसगढ़ का इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश का 221 रुपए प्रतिदिन प्रति मजदूर, और सबसे मैक्सिमम है आपका हरियाणा का तीन सौ रुपए प्रतिदिन प्रति मजदूर। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट है आपका जोड़ा होली, बस्तर की सबसे बड़ी होली। ये भी हाल फिलहाल में चर्चा में आया, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जोड़ा होली क्या होता है? जोड़ा होली नाम से ही स्पष्ट है, दो अलग अलग जोड़ी में मनाया जाने वाला होली। ठीक है, देखिए जोड़ा होली ये मनाया जाता है आपके बस्तर के माड़पाल क्षेत्र में। बस्तर के माड़पाल क्षेत्र में 615 साल पुरानी परंपरा है जिसमें ताड़ पत्तों से बनी हुई होली का दहन किया जाता है। अब ये होली अपने आप में विशिष्ट क्यों है? देखिए, इस होलिका का दहन किया जाता है बस्तर के राज परिवार के द्वारा। अभी कमलचंद भंजदेव वर्तमान में वहां के राजा, वैसे तो जो राज परिवार की परंपरा समाप्त कर दी गई है, लेकिन स्थानीय स्तर पर अभी भी ये प्रचलित है। कमलचंद भंजदेव वर्तमान में आपके काकतीय वंश के शासक है आपके बस्तर वाले क्षेत्र में। तो बस्तर के राज परिवार के द्वारा इस होलिका का दहन किया जाता है। देखिए, अगर हम बात करें बस्तर क्षेत्र का जो प्रथम होलिका का दहन होता है वो होता है फागुन मंडाई मेला दंतेवाड़ा में। दंतेश्वरी माता का जो मंदिर है दंतेवाड़ा में, उसके परिसर में प्रथम होलिका का दहन होता है, उसके बाद ही अन्य होलिका का दहन किया जाता है। फागुन मंडाई मेले में मां दंतेश्वरी मंदिर के प्रांगण में होलिका दहन के पश्चात अगला होलिका दहन होता है आपके बस्तर के माड़पाल क्षेत्र में। अब ये भी जो है, ये भी आपके प्राचीन समय के इतिहास से जुड़ा हुआ है। जैसे कि वर्ष 1408 के आसपास बस्तर के जो महाराजा थे पुरुषोत्तम देव, वो जगन्नाथपुरी की यात्रा में गए थे। वहां से दर्शन के पश्चात उन्हें रथपति की उपाधि दी गई और वो वहां से वापस आ रहे थे अपने राजधानी मंदोता। ठीक है, तो आपके जगन्नाथपुरी से वापसी के दौरान जब वो आपके दंतेवाड़ा यानी कि मंदोता वाले अपने क्षेत्र में जा रहे थे, तब वो माड़पाल वाले क्षेत्र से होकर गुजर रहे थे और इसी समय इसी दिन था आपका होलिका दहन। तो जब वो राजा आ रहे थे तो यहाँ के स्थानीय क्षेत्र के लोगों के द्वारा आग्रह किए जाने पर राजा के द्वारा इस क्षेत्र में होलिका का दहन किया गया। ठीक है, देखिए 1408 के आसपास बस्तर के महाराजा पुरुषोत्तम देव भगवान जगन्नाथ के श्रेष्ठ सेवक के रूप में रथपति का वरदान मिला। तब तत्कालीन राजधानी मंदोता लौटते वक्त होली की रात वे माड़पाल के गांव में रुके और यहां पर उन्होंने होली का दहन किया। तो 615 साल पुरानी परंपरा है जहां पर आज भी राज परिवार के द्वारा यहां पर होलिका का दहन किया जाता है। ठीक, देखिए सबसे पहले तो होलिका का दहन आपका दंतेवाड़ा में दंतेश्वरी माता परिसर में होगा। उसके बाद जगदलपुर शहर में मां मावली मंदिर के सामने जोड़ा होली जलाई जाती है। जोड़ा होली, जोड़ा होली का अर्थ मतलब होता है अलग अलग दो होली का दहन।
जोड़ा होली का अपना एक अलग महत्व है, क्योंकि एक जो आपका होलिका दहन है वो माता मावली को समर्पित होता है और दूसरा होलिका भगवान जगन्नाथ को समर्पित किया जाता है। यहां पर जो है विष्णु के कलयुग अवतार कल्कि के साथ साथ दंतेश्वरी माता, माता मालवी और स्थानीय देवी देवताओं की पूजा की जाती है। इस होलिका दहन के समय धुरवा जनजाति के द्वारा डंडारी नृत्य किए जाने की भी परंपरा है। ठीक है, सबसे पहले होलिका दहन कहां पर होगा? ये होगा आपके दंतेवाड़ा के दंतेश्वरी मंदिर प्रांगण में। उसके बाद माड़पाल में राज परिवार के द्वारा होलिका दहन किया जाता है। यहां पर दो अलग अलग होलिका स्थापित की जाती है। देखिए, दो अलग अलग होलिका स्थापित की जाती है, एक माता मावली को समर्पित होता है, दूसरा जो है वो जगन्नाथ भगवान को समर्पित होता है। राज परिवार के द्वारा होलिका दहन किया जाता है। ताड़ के पत्तों से होलिका का दहन किया जाता है। यहाँ ये जो है आपके दंतेश्वरी सरोवर में इस ताड़ के पत्ते को धो करके इसी से होलिका का निर्माण किया जाता है, इसे सुखा करके होलिका का निर्माण किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मजदूर साक्षरता दर 2022। वैसे तो हमने अभी तक साक्षरता दर पढ़े हैं, छत्तीसगढ़ में जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार भी हमने साक्षरता दर देखा है, लेकिन यहां पर आ रहा है मजदूर साक्षरता दर। ठीक है, श्रमिक मजदूर साक्षरता दर की यहां पर बात की जा रही है। अभी हाल फिलहाल में केंद्रीय सांख्यिकी कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के द्वारा March 2023 में March 2023 में अलग अलग राज्यों में कार्य करने वाले जो मजदूर है उनके साक्षरता दर का, लिटरेसी रेट का एक आंकड़ा जारी किया गया। देखिए, राष्ट्रीय स्तर पर जो मजदूरी दर है, यानी कि भारत का जो मजदूरी दर है वो है 41.3%, यानी कि भारत में जो आपके 41.3% मजदूर साक्षर है। ठीक है, या अगर हम रैंकिंग की बात करें, ओवरऑल रैंकिंग की, तो फर्स्ट नंबर पर है हिमाचल प्रदेश, जहां पर सर्वाधिक 58.1% मजदूर सर्वाधिक है। सेकंड नंबर पर बात करें तो वो है सिक्किम, जहां पर 58% मजदूर साक्षर है। और थर्ड नंबर पर है हमारा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ ने बड़े बड़े बहुत से राज्यों को पछाड़ा है और थर्ड पोजीशन प्राप्त किया है। छत्तीसगढ़ में 49.8% मजदूर साक्षर है, लगभग 50% के आसपास। अगर हम छत्तीसगढ़ में मजदूर साक्षरता दर की बात करें, ठीक है, छत्तीसगढ़ में मजदूर साक्षरता दर की बात करें तो छत्तीसगढ़ में मजदूर साक्षरता दर कितना है? 49.8%। और इस मजदूर साक्षरता में पुरुष मजदूर साक्षरता दर है 60%, महिला मजदूर साक्षरता दर है आपका 39.2%, यानी कि महिला मजदूर साक्षरता दर कम है। ग्रामीण मजदूर साक्षरता दर है 51.2%, शहरी मजदूर साक्षरता दर है 43.6%। तो यह है छत्तीसगढ़ में मजदूर साक्षरता दर। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। मार्च 2023 में ये रिपोर्ट आया है, जिसमें पहले में हिमाचल, दूसरे में सिक्किम और थर्ड नंबर पर है हमारा छत्तीसगढ़ 49.8 परसेंट के साथ। डायरेक्ट प्रश्न पूछ सकता है कि छत्तीसगढ़ में मजदूर साक्षरता प्रतिशत कितना है, या मजदूर साक्षरता दर कितना है। केंद्रीय सांख्यिकी कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट मजदूर साक्षरता दर में छत्तीसगढ़ में मजदूर साक्षरता दर का प्रतिशत कितना है, यह क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, डायल 112 अभी हाल ही में चर्चा में आया। देखिए, डायल 112 की शुरुआत हुई थी आपके वर्ष 2018 में। इसका जो सेंट्रल यानी कि मुख्य कंट्रोल रूम है वो है आपके रायपुर में। डायल 112 क्या है? डायल 112 एक सर्विस है जिसमें पुलिस, स्वास्थ्य एवं फायर ब्रिगेड की सर्विस दी जाती है। यानी कि इसका एक स्लोगन है, एक के नंबर सब्बो बर। यानी कि पहले क्या होता था, पुलिस के लिए आपका वन डबल जीरो लगाना पड़ता था, आपके एंबुलेंस के लिए 108 नंबर लगाना पड़ता है, फायर ब्रिगेड के लिए 101 नंबर लगाना पड़ता है, और ये अलग अलग नंबर सभी को याद नहीं रहते। उसके बदले प्रदेश सरकार ने वर्ष 2018 में एक ही नंबर जारी किया था, 112 नंबर। किसी भी प्रकार का इमरजेंसी हो, चाहे पुलिस से रिलेटेड इमरजेंसी हो, चाहे आपका स्वास्थ्य से रिलेटेड इमरजेंसी हो, चाहे, चाहे आपके फायर ब्रिगेड से रिलेटेड इमरजेंसी हो, सभी के सभी जो है एक ही नंबर डायल करेंगे 112, ठीक है, 112। ये जो है प्रदेश के 11 जिलों में संचालित है। ये जो सुविधा है प्रदेश के 11 जिलों में संचालित है। वर्तमान में ये जिलों की संख्या हो गई है 16। अब देखिए 11 जिलों पहले जो है ये 11 जिलों में था। अब आपको पता है हमारे प्रदेश में 5 नए जिले गठित हो गए हैं। 5 नए जिले जैसे कि आपका मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर हो गया, सारंगढ़, बिलाईगढ़ हो गया, सक्ती हो गया, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी हो गया, और आपका खैरागढ़ छुईखदान गंडई हो गया। तो 11 5 16 वर्तमान में ये 16 जिलों में संचालित है। ठीक, अभी हाल ही में चर्चा में क्यों आया, नक्सल प्रभावित जिलों समेत सभी जिलों में इसका विस्तार किया जाएगा। यानी कि 16 जिलों में यह संचालित है, इसका विस्तार प्रदेश के अन्य 17 जिलों में किया जा रहा है। यानी कि इसका विस्तार पूरे प्रदेश में, पूरे प्रदेश के 33 जिलों में इसका विस्तार किया जाएगा। इसका रिस्पांस टाइम है, अगर शहरी क्षेत्रों में अगर कोई कॉल करता है तो 10 मिनट में ये सर्विस प्रोवाइड यानी कि गाड़ी पहुंच जाएगी 112 की, और 30 मिनट में ग्रामीण क्षेत्र में ये पहुंच जाएगी। ये इनका रिस्पांस टाइम है। ठीक है, अभी हाल ही में चर्चा में क्यों रहा, प्रदेश के पूरे 33 जिलों में इसका विस्तार किया जाएगा, ऐसी घोषणा की गई है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है चौरासीवा सीआरपीएफ स्थापना दिवस। सीआरपीएफ का फुल फॉर्म क्या है? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। हाल फिलहाल में अभी चौरासीवा सीआरपीएफ स्थापना दिवस मनाया गया। अब ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? छत्तीसगढ़ में पहली बार ये सीआरपीएफ का स्थापना दिवस मनाया गया, जिसे राइजिंग डे कहा जा रहा है। ठीक है, राइजिंग डे कहा जाता है। सीआरपीएफ का फुल फॉर्म है आपका केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल।
ये जो सीआरपीएफ का जो स्थापना दिवस है वैसे ये मनाया जाता है प्रति प्रतिवर्ष आपके 19 मार्च को, लेकिन इस साल मनाया गया आपके 24 मार्च को। छत्तीसगढ़ में मनाया जाना था और वो भी छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र के करणपुर कैंप में मनाया जाना था। और सीआरपीएफ के स्थापना दिवस में शामिल होते हैं केंद्रीय गृह मंत्री। तो सुरक्षा कारणों से इस डेट को 19 मार्च से हटा करके इसे 24 मार्च को मनाया गया, ठीक है। छत्तीसगढ़ में पहली बार रेजिंग डे मनाया गया, यानी कि स्थापना दिवस मनाया गया सीआरपीएफ का। मध्य प्रदेश, दिल्ली और जम्मू कश्मीर के बाद छत्तीसगढ़ चौथा राज्य है जहां पर आपका सीआरपीएफ का स्थापना दिवस मनाया जा रहा है, ठीक है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इसमें शामिल हुए। यहां पर उन्होंने सीआरपीएफ के साथ डिनर, जिसे कहा जाता है आपका बड़ा खाना, ठीक है, बड़ा खाना, बड़ा खाना, ठीक, इन्होंने जो है सीआरपीएफ के साथ डिनर किया। तो ध्यान दीजिएगा कि चौरासीवां सीआरपीएफ स्थापना दिवस कहां मनाया गया? बस्तर के करणपुर कैंप में इसका आयोजन हुआ, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है न्यूनतम मजदूरी दर घोषित। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि किसी भी कार्य का एक मिनिमम वेज निर्धारित होता है, यानी कि न्यूनतम मजदूरी दर निर्धारित होता है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति विशेष से कार्य लेता है तो उसके एवज में उसे मिनिमम सैलरी भुगतान करना होगा। हमारे प्रदेश में जो न्यूनतम मजदूरी दर है वो घोषित किया गया है। देखिए, एक होता है आपके अकुशल श्रमिक, यानी कि मनरेगा के अंतर्गत जो आपके श्रमिक है वो अकुशल होते हैं या अर्धकुशल होते हैं। दूसरे होते हैं आपके अर्धकुशल श्रमिक, तीसरे कुशल श्रमिक और चौथे होते हैं उच्च कुशल श्रमिक, ठीक। ये आपके ट्रेनिंग के आधार पर डिसाइड किया जाता है कि कौन कितना स्किल्ड है, ठीक। ये पहले की दरें हैं, अब ये नई दरें घोषित की गई है प्रदेश सरकार के द्वारा। जो अकुशल श्रमिक है उन्हें दस हजार चार सौ रुपए प्रति माह दिया जाएगा, अर्धकुशल श्रमिक है उन्हें दस हजार आठ सौ सत्तर रुपए प्रति माह दिया जाएगा, कुशल श्रमिक है उन्हें ग्यारह हजार छह सौ पचास रुपए प्रति माह निर्धारित किया गया है, उच्च कुशल श्रमिक है उन्हें बारह हजार छह सौ नब्बे रुपए प्रति माह निर्धारित किया गया है। ये न्यूनतम मजदूरी दर जारी, जारी कर दी गई है। ये दरें एक अप्रैल 2023 से प्रभावी है। अलग अलग जोनवार मजदूरी दरों में वृद्धि की गई है, ठीक है। और ये कहा गया कि ये सितंबर 2023 तक ही लागू होगा, उसके बाद इसमें फिर से संशोधन किया जाएगा। नेक्स्ट है आपके उत्कृष्ट और जागरूक विधायक, ठीक है। हर साल जो है विधानसभा में उत्कृष्ट विधायक सम्मान प्रदान किया जाता है, इस साल ही प्रदान किया गया। जैसे कि अगर आप देखेंगे, देखिए विधानसभा के बजट सत्र में जो है अध्यक्ष चरणदास महंत ने वर्ष 2022 के लिए उत्कृष्ट विधायक और उत्कृष्ट संसदीय पत्रकारों की नाम की घोषणा की है। अगर हम उत्कृष्ट विधायक की बात करें तो सत्ता पक्ष, यानी कि वर्तमान सत्ता में कौन है? कांग्रेस। कांग्रेस की विधायक संगीता सिन्हा और संजारी बालोद के विधायक नहीं, ये जो अभी संगीता सिन्हा जो है, संगीता सिन्हा ये संजारी बालोद क्षेत्र की विधायक है, एक इन्हें मिला है। और जो प्रतिपक्ष है यानी कि जो बीजेपी, बीजेपी की तरफ से विधायक आपके रंजना दीपेंद्र साहू, रंजना दीपेंद्र साहू जो कि धमतरी क्षेत्र से विधायक है, इन्हें उत्कृष्ट विधायक सम्मान प्रदान किया गया। विधानसभा क्षेत्र में जागरूक विधायक के रूप में छत्तीसगढ़ जनता कांग्रेस से लोरमी के विधायक धर्मजीत सिंह, ठीक है, ये आपके लोरमी के विधायक धर्मजीत सिंह को जागरूक, जागरूक विधायक सम्मान प्रदान किया गया। अगर उत्कृष्ट संसदीय पत्रकार के लिए बात करें तो प्रिंट मीडिया के पत्रकार राहुल जैन और उत्कृष्ट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के रिपोर्टर देवेंद्र भगत और कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव का चयन हुआ। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन विधायकों का नाम याद रखिएगा। सत्ता पक्ष से संगीता सिन्हा, प्रतिपक्ष से यानी कि बीजेपी की तरफ से रंजना दीपेंद्र साहू और जागरूक विधायक के रूप में धर्मजीत सिंह, इन्हें जो है पुरस्कार प्रदान किया गया। अब कुछ विविध है, एक एक करके इस, इस पर हम चर्चा करते हैं, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले नंबर पर है लिथियम भंडारित जलाशय। हाल फिलहाल में आपको पता है कि हमारे प्रदेश के बहुत से स्थानों पर लिथियम का भंडारण खोजा गया है, वहां पे अनुमान है। लिथियम का उपयोग जो है ये बैटरी बनाने के लिए उपयोग में लाया जाता है, जैसे कि मोबाइल की बैटरी हो गई, लैपटॉप की बैटरी हो गई, यहां तक कि अभी जो आपके ईवीस आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल आ रहे हैं, उसकी बैटरी में इस लिथियम का उपयोग होता है। तो प्रदेश में जो लिथियम भंडारित जलाशय है वो मौजूद है आपके रामपुर। रामपुर जो जलाशय है उसके नीचे में, उसके तलछट में जो है लिथियम का भंडारण है कोरबा जिले के कटघोरा के रामपुर जलाशय में। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अलकन्हार नदी, अभी हाल ही में एक न्यूज आर्टिकल था, आपको बता देता हूं। अलकन्हार नदी जो कि वैनगंगा की सहायक नदी है, वैनगंगा जो कि महाराष्ट्र के साथ सीमा बनाते हुए बहती है, ठीक है। ये हमारे प्रदेश के मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी के औंधी तहसील से होते हुए बहती है। जैसे कि एक साल का प्रश्न बना था कि तेल नदी प्रदेश के किस जिले से होकर के प्रवाहित होती है, तो आंसर था गरियाबंद, ठीक है, देवभोग वाले क्षेत्र से होकर प्रवाहित होती है। वैसे ही प्रश्न बन सकता है कि अलकन्हार नदी, जो आलकन्हार नदी जो है ये वैनगंगा की सहायक नदी है, इसका उद्गम गढ़चिरौली महाराष्ट्र से होता है। ये जो है आपके प्रवाहित होते हुए हमारे छत्तीसगढ़ के मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी के औंधी तहसील से प्रवाहित होती है और लास्ट में जाकर के वैनगंगा में जाकर के ये समाहित हो जाती है। तो आल कन्हार नदी ये किस जिले में प्रवाहित होती है पूछा जाए तो मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी के औंधी तहसील से। प्रति एकड़ धान खरीदी की घोषणा, देखिए आप सभी को पता है कि प्रदेश सरकार प्रतिवर्ष धान की खरीदी करती है किसानों से, पच्चीस सौ रुपए प्रति क्विंटल की दर से धान की खरीदी की जाती है। पिछले साल तक धान खरीदी था पंद्रह क्विंटल, पंद्रह क्विंटल प्रति एकड़, यानी कि एक किसान से एक एकड़ से अधिकतम पंद्रह क्विंटल धान की खरीदी की जाती है। अब प्रदेश सरकार ने इसे बढ़ा करके कर दिया है बीस क्विंटल प्रति एकड़, यानी कि अब जो है किसान के पास मान लीजिए अगर उसके पास चार एकड़ या पांच एकड़ है तो एक एकड़ से अधिकतम बीस क्विंटल धान की खरीदी की जाएगी प्रति वर्ष। पंद्रह क्विंटल से बढ़ा करके इसे कर दिया गया है बीस क्विंटल। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 2022-23, इस प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत 2022-23 में जो जो टारगेट दिया गया था केंद्र सरकार के द्वारा, वो था 6000 किलोमीटर सड़क के निर्माण का। इसके इस लक्ष्य के विरुद्ध हमारे प्रदेश सरकार ने चौवन चौंतीस यानी कि 5434 किलोमीटर सड़क का निर्माण किया है और ये अन्य राज्यों से हमारा छत्तीसगढ़ अग्रणी है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में हमारा छत्तीसगढ़ जो है अग्रणी है, जिसने 6000 किलोमीटर लक्ष्य के विरुद्ध चौवन चौंतीस किलोमीटर सड़क का निर्माण किया। जीरो कार्बन एमिटर जोन बना हमारा छत्तीसगढ़। हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये आपके south east central railway zone और साथ ही साथ आपका east east central railway zone दोनों के अंतर्गत आता है, ठीक है। मुख्यालय तो हमारे यहाँ जो है आपके south east central railway zone का है, लेकिन छत्तीसगढ़ कुछ कुछ क्षेत्र जो है ये ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन के अंतर्गत भी आते हैं। तो ये बन गया है आपका जीरो कार्बन एमिटर जोन। यानी कि क्या होता है, देखिए पहले के समय में चलते थे आपके डीजल वाले इंजन, डीजल वाले रेलगाड़ी के इंजन जो धुआं छोड़ते थे, धुआं छोड़ते थे यानी कि कार्बन जनरेट करते थे। अब हमारे पूरे छत्तीसगढ़ भर में जो 1170 किलोमीटर का ब्रॉड गेज लाइन था, यानी कि जो रेलवे की पटरियां बिछी हुई थी, सभी के सभी लाइन का शत प्रतिशत विद्युतीकरण कर दिया गया है। यानी कि आज के डेट में छत्तीसगढ़ से जो ट्रेनें चलती है वो सभी के सभी जो है आपके विद्युत के माध्यम से चलती है, सभी के सभी इलेक्ट्रिकल इंजन है, अब कोई भी आपके डीजल इंजन नहीं है, यानी कि शत प्रतिशत विद्युतीकरण कर दिया गया है। जीरो कार्बन एमिटर जोन बना है छत्तीसगढ़ रेलवे के मामले में। नेक्स्ट है बटरफ्लाई पार्क जशपुर। जशपुर जिले में माइली नेचर कैंप है जो कि मधेश्वर पहाड़ी में स्थित है, वहां पर बटरफ्लाई फ्लाई पार्क स्थापित किया जा रहा है। इस साल पीएससी का प्रश्न था मधेश्वर पहाड़ी किस जिले में स्थित है? मधेश्वर पहाड़ी स्थित है आपके जशपुर जिले में, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। मोती उत्पाद एवं प्रशिक्षण केंद्र, आपके बलौदाबाजार जिले के पांच ग्राम पंचायतों का चयन किया गया है मोती उत्पाद एवं प्रशिक्षण केंद्र है। मोती जो कि ज्वेलरी आभूषण में उसका उपयोग होता है। नेक्स्ट है आपका चेटी चंद्र महोत्सव। देखिए जो चेटी चंद्र महोत्सव है ये मनाया जाता है चैत्र शुक्ल पक्ष द्वितीया को। सिंधी समाज के द्वारा, जब हम हिंदू समाज के द्वारा जो है आपका मनाया जाता है नवरात्रि, नवरात्रि का जो पहला दिन है यानी कि आपके चैत्र शुक्ल पक्ष प्रथमा, नवरात्रि के दूसरे दिन मनाया जाता है आपका चेटी चंद्र महोत्सव, जो कि सिंधी समाज के द्वारा चैत्र शुक्ल पक्ष द्वितीय नवरात्रि के दूसरे दिन मनाया जाने वाला पर्व है। इस इस पर्व के दौरान वरुणावतार यानी कि जो वरुण देव है उनके अवतार स्वामी झूलेलाल का प्राकट्य दिवस मनाया जाता है। यह अभी हाल ही में चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि इस तिथि में ऐच्छिक अवकाश था जिसे राज्य सरकार द्वारा सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की गई इस डेट में। और ये जो ये जो आपके सार्वजनिक अवकाश केवल नगरीय क्षेत्रों के लिए था, ग्रामीण क्षेत्र के लिए नहीं। नगर पंचायत नगर पालिका जो है नगरीय क्षेत्रों में इस चेटी चंद्र महोत्सव के दिन सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की गई थी। ये चेटी चंद्र महोत्सव सिंधी समाज के द्वारा चैत्र शुक्ल पक्ष द्वितीया यानी कि नवरात्रि के दूसरे दिन मनाया जाता है।
नेक्स्ट है सत्ताईसवां भोरमदेव महोत्सव। याद रखना इस साल जो भोरमदेव महोत्सव मनाया गया 2023, ये इसका सत्ताईसवां संस्करण था। सत्ताईसवां भोरमदेव महोत्सव 19 से 20 मार्च 2023 के मध्य इसका आयोजन हुआ, दो दिवसीय आयोजन था। प्रदेश का पहला किसान स्कूल बहुत पुराना है, न्यूज में था, हाईलाइट में था, थोड़ा सा याद रख लेना। बेहराडीह जांजगीर चांपा में 23 दिसंबर 2021 को प्रदेश का पहला किसान स्कूल खोला गया था। ठीक, नरई माता दरबार, नरई माता दरबार जो कि पैरी सोंढूर नदी के तट पर गरियाबंद जिले में स्थित है आपका नरई माता दरबार। साल में एक दिन चैत्र माह के नवरात्रि के समय ही ये आपके नरई माता का दरबार खोला जाता है। दुर्लभ प्रजाति का यूरेशियन ऑल्टर, जिसे उदबिलाव के नाम से जाना जाता है, ये मिला है अभी कोरबा में। कोरबा में हसदेव नदी के तट पर दुर्लभ प्रजाति का यूरेशियन ऑल्टर यानी कि उदबिलाव मिला है। देश का तीसरा सबसे बड़ा कोल रिजर्व, हाल ही में एक आपका आर्टिकल आया था, एक रेल पटरी बिछी जो कि धर्मजयगढ़, रायगढ़ और उरगा कोरबा दोनों को कनेक्ट कर रहा है। जो आपका उस आर्टिकल में लिखा था कि हमारे प्रदेश का जो रायगढ़ मांड कोल क्षेत्र है, ठीक है, रायगढ़ मांड कोल क्षेत्र, ये हमारे देश का तीसरा सबसे बड़ा कोल रिजर्व है। उस आर्टिकल में ये हाईलाइट था, इसलिए आपको अलग से मेंशन करके बता रहा हूं कि हमारे देश का तीसरा सबसे बड़ा कोल रिजर्व ये कहां पर है, ये स्थित है आपके रायगढ़ मांड कोल क्षेत्र। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इतने सारे फैक्ट याद रखना। ठीक, सिंगल वन लाइनर है, इसे भी आप अलग से याद रखिएगा। तो यहां पर आपका छत्तीसगढ़ करंट अफेयर मार्च 2023 होता है एंड। अभी दो तीन दिन में आपका छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण को भी हम शुरू करेंगे, उसके वीडियो आपके आएंगे। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। किसी प्रकार का डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।